यहां सा आगे बढ़ते हैं बात कर लेते हैं अंग्री कमुनिटीस की जान लेते हैं रूपजी सीखिए अच किर्शी फसलों का वैदा बज़ार कैसा खुलता नज़र आ रहा है और आगे कैसा रह सकता है रूपजी देख रहे हैं कि NCDX पर आज सारी ही कमुनिटीस हरे निशान पर ट्रेड करती नज़र आ रही है अच्छी कासी बड़त देखने को मिल रही है सबसे पहले बात करें अगर यहां पर कैसा सीड़ की तो देखने की कैसा सीड़ का जनवरी वैदा 5962 पर ट्रेड करता नज़र आ रहा है 6016 का भी हाई लगा चुका है रुपा जी जब आज NCDX पर कैसा सीड़ का वैदा बजार खुला था तो 6000 की उपर ही ट्रेड करता नज़र आ रहा था ऐसे मैं आपको क्या लगता है क्या आज एक बार फिर से कैसा सीड़ का वैदा बजार 6000 की उपर सस्टेन होने में कामियाब हो पाएगा या फिर यहां से मुनाफ़ा वसुली बनेगी देखिए फिलाल ट्रेंड पॉस्टीव है थोड़ा बहुत गिरावट रह सकता है आप देखिए नीचे में 940 से लेकर 920 है और उपर में 6000 का सर जो है अगर सिस्टेन रहता है यहां से खरीदारी कैस्टर में करके चला जा सकता है यह से रुपची बात करें अगर बिनौला खल की तो बिनौला खल का जनवरी वायदा देखने की 33303 पर ट्रेड करता नजर आ रहा है रुपची कल के कारभवाई सत्र में हमने देखा था कि बिनौला खल का जन whackरी वायदा 32 के बाद जा चुका था 32 का जो आपने टार्डडड दिया था बिनौला खल के जन्वरी वायदे में आपका वो टार्डड अचीव हो गया था आपको क्या लग रहा है कि यहां से आगे तेजी जारी रहेगी या फिर यहां से मुनाफ़ा वसुली भी संभव है क्योंकि हम देख रहे हैं कि बिना मुनाफ़ा वसुली बने एक के बाद एक लगातार तेजी आते ही जा रही है देखें बिलकुल अधिलेश में ने कहा था कि अगर तेजी आएगी गिरावत अगर बनी भी तो छुटमूट गिरावत आप देख सकते हैं लेकिन बहुत जादा एक्सपेक्टेड नहीं थी क्योंकि बजार जी से साथ से कंसोलिडेट हो रहा तो राज वो टार्गेट भी क्या है कुछ अभी प्रॉफिट बुक करके भी निकल सकते हैं क्योंकि करेक्शन ड्यूब है लेकिन आज भी पॉजिटिव दिख रहा है और आज मुझे लगते तेटी सो साथ से तेटी सो असी तक की रेंज हो सकता है कि विनोला खल में देखने को मिल जाए जी यह सिरुप अब बात करें अगर मसालों की तो मसालों में खबरे निकल के सामने ही कि जो मुख्यूत पादक राज्यों है मसाले के राजिस्थान गुजरात आदी जगाह उपर हम देख रहे हैं कि बारिश की संभावना बनी वही है हम आपे हेल स्टॉम भी देखने को मिला है हेल स्टॉ है 9300 के उपर का ही लगा चुका है और जो अपरेल वादा है जनिय का वह 9800 के उपर का ही लगा चुका है अपरेझ असे में आपको क्या लग रहे है कि आगे मसालों में और जादा तेजी बनने वाली है पहले भी में कि मसालों में आगे जो 2022 है वो अच्छा रह सकता है और आप देखिए शुरुआती जनुवरी मंत का महीना शुरू हुआ मसालों के लिए काफी अच्छा रहा सभी मसालों में सेजी देखने को मिल रही है अब दनिया भी जो तेजी पकड़ता हुआ दिखाई देरा है जीरे में अगर 17,000 की सस्टेनिबिलिटी आती है तो 18,000 जीरा भी जा सकता है और हल्दी में हम इसके अंदर तेजी आते हुई देख चुके है 10,000 के उपर हल्दी कारोबार करती हुई दिखाई दे रही है काफी पॉजिटीव है मसाले अब एक अच्छी घासी डिमांड विक अप होती हुई दिखाई दे रही है यह से रुपाजी बात करें अगर गौर कॉम्प्लेक्स की तो देखने की गौरगम का जनवरी वादा 11,000 के पार निकल चुका है और गौर सीड का जनवरी वादा 6100 के उपर और 6200 का है रूपाजी आपको क्या लगता है क्या गौरगम और गौर सीड में आज इंटर डे में गल की तरह एक बाग फिर से हाइस देखने को मिल पाएंगे क्या फिर से लोवर लेवल से बाइंग इनिशियेट हो जकती है और वहीं अगर गम की बात करें तो आनिमले दिनों में 13,000 तरह के सर देखने को मिल सकते हैं जी यहीं तरुपा जी बात करेंगे सोयबीन की तो सोयबीन में सबसे पहले यह ख़़र निकल के सामने आई है कि अब सोयबीन का छिलका होता है जो हस्क होता है अब उस पर भी 5% GST रगेगा और पूरे देश में यह कानून लागू किया जाएगा दूसरा हम देख रहे हैं कि जो सोयबीन है ना ही जादा उपर जा रही है ना ही जादा गिर रही है 6,200 से 6,300 की एक रेंज में स्टक हो चुकी है तीसरा यूएस के एक्सपोर्ट में थोड़ी गिरावट है और जो साउथ अमेरिका है वहाँ के वैदर कंडिशन सोयबीन के लिए थोड़े सही नहीं बताए जा रहे है वहाँ पर जो हॉट वैदर कंडिशन की वज़ा से सोयबीन की जो फसल है वो थोड़ी प्रवावीत हो सकती है ऐसे में आपको क्या लगता है कि सोयबीन में आगे अभी भी कुछ बड़त बनने की उमीद है लेकिन अभी बजारों में बहुँ जादा कोई अपसाइड मोमेंटम बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहे है हमें लगता है कि अभी सोयबीन जो है प्रवन सु से लेकर बासर सो मैक्सिमम अपसाइड पैसर सो तक बना रहा सकता है लुप जी इसे बात करेंगा सरसो की तो सरसो में हम देख रहे हैं कि मंडियों में उपलबदता सरसो के स्टॉक की इतनी रही नहीं है बहुती कम नामातर के लिए रह गई है और जो नई फसल है जो नहीं आवके है वो भी मार्च के महीने में आएंगी लगबग ढ़ी महीने का अभी और समय है सरसो की नहीं आवके आने में ऐसे में हम देख रहे हैं कि मंडियों के अंदर सरसो की कीमतों में कुछ उचाल देखने को मिला है आपको क्या लगता है जब तक नहीं आवके नहीं आ जाती है सरसो की तो कर रहे हैं लेकिन यहां से अब जाता तेजी की उमीद बहुत कम है जो यह लेवल मिल रहे हैं मेरे इसाब से इन लेवल पर प्रॉफिट बुक करके एड़िट लेने में ही समझधा रही है आगे चलकर हमें ऐसा लगता है कि एडिबल और फैक्स पिसलते हुए नजर आ सकते है जी दूपजी ही से बात करें अगर M6 cotton की तो M6 cotton में आपको क्या लगता है क्योंकि हम देख रहे हैं कि cotton की जो डिमांड है वो लगातार बढ़ती ही जा रही है और सप्लाई इतनी है नहीं मैंने बहुत पहले भी बताया था कि M6 cotton 25,000 के सर्चू सकती है अब मुझे लगता है कि यहां से जो तेजी है वो चुटमुट और तेजी बंती हुए दिखाई दे सकती है अब देखिए करेक्शन जरूर डियू है cotton के अंदर क्यूंकि लगातार बजार तेजी की तरफ है करेक्शन के बाद बजार फिर कितना सस्टेन करेंगे यह देखना होगा लेकिन अवरॉल ट्रेंड की बात करें तो ट्रेंड पॉजिव है अभी भी cotton के अंदर से हम फिसिकल में एक्पेक्ट करें कि 10,000 तरी बाद छूता हुआ जिखाई दे सकते है तो यानि कि cotton का अवरॉ परफॉर्म करता नजर आया कुछ जादा खास तेजमंदी देखने को मिली नहीं है लेकिन 2021 का अंत होते होते और 2022 के शुरू होते होते देखने की मैंता के जो एक्सपोर्ट से जो डिमांड वो कुछ उठनी शुरू हुई है मैंता में अब कुछ बड़त देखने को मिल रह जाद है कि अगर यह एकजार 34 के ऊपर निकलती है तो आप इसमें तेजी देखेंगे और आज आप देखेंगे एकजार 34 के आसपास चेट करती हुई दिखाई देरी है तो आप यहां से अभी बजार जो है तेजी की तरफ है आप 1100 से 1200 का सर अगर आप 1222 की बात करें तो जी रूपजी दर्शक जुड़े में जो आपसे अपनी कमुल्टीस के बारे में सवाल जानना चाह रहे हैं कोमल कांद कुश्वाजी है जो चीनी में जानना चाह रहे हैं इनका सवाल है कि क्या आगए जाकि चीनी में तेजी आएगी जी रूपजी दर्शक हैं जिनका सवाल आ रहा है कि आगे जैसे मकर सक्रांती है और शादी विया का सीजन भी है तो क्या आगे रिफाइंड सोया तेल में तेजी देखने को मिल सकती है जी रूपजी प्रकाश जी जुड़े हैं जिनका सवाल सीपियो को लेकर आ रहे हैं इनका सवाल है कि क्या आगे सीपियो में तेजी देखने को मिल सकती है रूपजी हमने देखा है कि हाल ही में मलेशिया में बार आई थी कुछ हफतों पहले जिसकी वज़ा से जो पाम की जो फजल है वहाँ पर प्रभावित हुई है और वहाँ पर एक्सपोर्ट भी प्रभावित हुए है ऐसे हम आपको क्या लग रहा है क्या सीपियो में आगे तेजी देखने को मिल सकती है मद्दे नजर की भारत में सर्दियों में सीपियों की जो डिमांड है वो कम हो जाती है तो फिलाल के लिए चुटमुट खरीदारी की तरफ रहा जा सकता है नेकि नंबी तेजी की उमीद अभी फिलाल नहीं करने चाहिए जी रुपजी टॉपिक्स क्या देना चाहेंगी आप आज के लिए जिन में अच्छे मुनाफ़क अमागे चुरा जा सकता है बहुत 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 शुक्री रुपजी आज जुड़ने के लिए और जानकारी स्याजा करने के लिए तो आज पूरे ही क्रिशी फजर के बजार में अच्छी ही तेजी देखने को मिल रही है तो ये देख छोटा सा कमुनिटी बजार का अफडेट कि आज कमुनिटी बजार के ऐसा खुलता नजर आ रहा है और उस पर रुपा मैता की क्या रायती फिलाल सिलसला वजार उका में अभी के लवस्तित नहीं लेकिन आपका इंजायेगा नहीं क्योंकि खबरों का सिलसला लगातर योही बना रहेगा मागे नाम सीवी पर अब अलग-अलग काम के लिए अलग-अलग अप नहीं हर दुकानदार की बस एक ही आप बिग ब्लिस बिग बिस चुने केवल तीस सेकंड में अपने स्टोर को दुनिया के सामने लाएं अपने कारोबार को बढ़ाएं, मुनाफा कमाएं, खुशियां कमाएं बिग ब्लिस, बिग ब्लिस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान